Hello everyone, welcome to my channel. और आप सभी जो भी नॉनवेज लवर होंगे वो चंपारण मटन तो ज़रूर खाए होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ Champran Style Kathal Ki Sabji, जो कि बहुत टेस्टी बनती है और फटाफट से बन जाती है। तो कोई भी मेहमान आए या फिर घर में आपको बनाने का मन करे तो आप इसे बहुत ही कम समय में बना करके तैयार कर सकते हैं और बहुत ही सुपर टेस्टी सब्ज़ी बनती है ये। जिसके लिए यहाँ पे मैंने 200 ग्राम कटहल लिया है, जिसे कटहल वाले भैया से ही अच्छे से कटवा लिया था पीसेस में, और उसके बाद नमक डाल करके गर्म पानी में अच्छे से वॉश कर लिया है। कटहल में हम डाल देंगे सारे मसाले जो हमारे मसाले वाले डब्बे में होता है ना, काली मिर्च, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, चिकन मसाला और लहसुन, नमक सब कुछ डाल देंगे। थोड़ा सा तेल डाल के अच्छे से मैरिनेट करके रख देंगे। और इसे बनाएंगे कूकर में। तो कूकर में डाल देंगे सरसों का तेल, उसमें दो सूखी लाल मिर्च, गरम मसाला में बड़ी इलायची, छोटी इलायची, आधा चम्मच काली मिर्च का दाना और आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। साथ में इसमें चार प्याज को बिल्कुल पतले पतले स्लाइसेस में कट करके डाल देंगे। साथ में थोड़ा नमक डाल देंगे और चार पांच आलू को दो दो टुकड़ों में काट के डाल देंगे। साथ में एक बड़े साइज के टमाटर को भी डाल देंगे। मतलब इतना सब कुछ एक साथ हम डाल करके भून लेंगे छः से सात मिनट तक, जब तक कि प्याज अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। तो नमक डालना तो ज़रूरी था क्योंकि हमने इसमें टमाटर का यूज़ किया था। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छे से प्याज सॉफ्ट हो चुका है। अब हम मैरिनेट किए हुए सारे कटहल को इसमें डाल देंगे। बहुत ही इजी रेसिपी है, बहुत टेस्टी बनती है, तो इसे एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा बना करके, और कैसा बना ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पे कूकर में सारे कटहल को हमने डाल दिया, अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बार, और इसमें डाल देंगे हम लगभग आधा ग्लास पानी और फिर से एक बार हमें मिक्स कर लेना है। इसे हमें भूनना वगैरह कुछ भी नहीं है, बस पानी डालने के बाद से कूकर में हम लगा देंगे तीन से चार सीटी। तो यहाँ पे तीन से चार सीटी कूकर में आ चुका है। अब हम इसे खोल के चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही टेस्टी हमारी सब्जी बन चुकी है। और इसमें जितना पानी हमने डाला था ना, बस उतना ही पानी में इतना ग्रेवी बन गया है, क्योंकि प्याज भी अपना पानी छोड़ता है। अगर आपको मन करे तो थोड़ा पानी और ऊपर से डाल सकते हैं। वैसे इतनी ग्रेवी इस सब्ज़ी में बहुत अच्छी लगती है। इसे पराठे पूड़ी के साथ खाइए, चावल के साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।